हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। So welcome to the new video of our video series on Arduino tutorial. अब हम Project 3 पर पहुंच गए हैं। हमारा थर्ड प्रोजेक्ट है Traffic Lights. इसमें हम तीन LED को यूज करेंगे, तीन डिफरेंट LEDs, red, green और येलो। और बेसिकली हमारा एम ये है कि हम जैसे ट्रैफिक लाइट हमारा वर्क करता है वैसे LEDs को हम ब्लिंक करें सिक्वेंशियली रेड, येलो, ग्रीन में, जैसे हमारा ट्रैफिक लाइट वर्क करता है। तो आगे देखते हैं कि हमें कौन से पार्ट्स रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहले तो आप इस प्रोजेक्ट के लिए पेज नंबर 34 ओपन कर ले, जो मैनुअल दिया गया है आपका INKART के द्वारा, उस पर मैनुअल में पेज नंबर 34 पर देख सकते हैं। और आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि जो पार्ट्स रिक्वायर्ड है उसमें तो ब्रेडबोर्ड वो हमेशा रिक्वायर्ड होता है। उसके बाद रेड LED, yellow LED, यहाँ पे पिक्चर में रेड LED दिख रहा है लेकिन यहाँ येलो LED चाहिए और ग्रीन LED। फिर तीन करंट लिमिटिंग रेसिस्टर, यहाँ पे 150 ओम रेसिस्टर्स दिया गया है। आप कोई भी रेसिस्टर यूज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि इसका वैल्यू 2 से 250 से 250 ओम से ज़्यादा का ना हो। और उसके बाद जंपर वायर्स हमें ज़रूरत पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं कनेक्शंस की ओर। तो ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये हमारा कनेक्शन है और आपके मैनुअल के नेक्स्ट पेज में आपका कनेक्शन दिया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग हम सर्किट को कनेक्ट कर लेते हैं। आपको मैंने पिछले वीडियोस में भी बताया था कि LEDs के जो लॉन्गर लेग्स होते हैं वो पॉजिटिव यानी कि एनोड होते हैं, और जो शॉर्टर लेग्स होते हैं वो कैथोड होते हैं यानी कि निगेटिव। और जो सर्किट आपका बुक में दिया गया है उसमें जो कर्व्ड लेग्स हैं वो लॉन्गर लेग्स हैं और जो स्ट्रेट लेग्स हैं वो शॉर्टर लेग्स हैं। तो सबसे पहले हम LEDs को इंसर्ट कर देते हैं ब्रेडबोर्ड में। उसके बाद हम तीन करंट लिमिटिंग रेसिस्टर तीन LEDs के एनोड से कनेक्ट कर देते हैं। आपको मैंने ब्रेडबोर्ड के बारे में जब बताया था तो आपको बताया था कि ये जो बीच में ये जो गैप होता है ये सर्किट ब्रेकेज होता है। ये वर्टिकल स्ट्रिप्स इन वर्टिकल स्ट्रिप्स से कनेक्टेड नहीं होती हैं, इसलिए हम इसे ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो अब हमने रेसिस्टर्स को कनेक्ट कर लिया है। अब हम जंपर वायर्स लेंगे और पिंस से कनेक्शन देंगे। उससे पहले हम अपना ग्राउंड कनेक्शन शॉर्टर लेग्स को दे देते हैं। इसके लिए हम एक ग्राउंड को हमारे हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स में यहाँ पे नीचे हम अपने हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स से कनेक्ट करेंगे इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि ग्राउंड को इससे यहाँ पे कनेक्ट कर देने के बाद, मैंने आपको वीडियो में अपने दूसरे वीडियो में बताया था कि ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स आपस में कनेक्टेड होती हैं। पहले 5 हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स आपस में कनेक्टेड होंगी, तो ये सारा कनेक्शन, अब ये लाइन जो दिख रहा है आपको, ये ग्राउंड कनेक्शन हो गया। अब यहाँ से ग्राउंड हम डायरेक्टली यहाँ जोड़ सकते हैं, ना कि उसको Arduino में हमें कनेक्ट करने का ज़रूरत पड़ेगा। अगर आपको अच्छे से समझ में नहीं आया है तो आप हमारे पिछले वीडियो, दूसरे वीडियो को देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो अब हम जंपर वायर्स के थ्रू सबसे पहले ग्राउंड्स को कनेक्ट कर देंगे शॉर्टर लेग से। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने ग्राउंड्स को कनेक्ट कर दिया है शॉर्टर लेग से। और अब हम रेसिस्टर के थ्रू कनेक्शन दे देंगे डिजिटल पिन से, ताकि हम उसका स्टेट इनपुट दे सकें LEDs को। पहले LED को मैंने रेसिस्टर से कनेक्ट कर दिया। पिन नंबर 8, 9 और 10 मैं यूज कर रहा हूँ, और मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि आप जिस भी पिन नंबर को चाहें यूज कर सकते हैं, बस कोड में आपको वो पिन यूज़ करना होगा। तो आप देख सकते हैं कि हमने अपना सर्किट यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पे एक बात मैं बताना चाहूँगा, आप अगर सर्किट कनेक्शन को बुक में देख रहे होंगे अपने, जो कि INKART के द्वारा आपको प्रोवाइड की गई है, या फिर स्क्रीन पे जो आप कनेक्शन देख रहे हैं उसमें आप देख सकते हैं कि शॉर्टर लेग को रेसिस्टर से कनेक्ट किया गया है और लॉन्गर लेग को डायरेक्टली डिजिटल पिन से कनेक्ट कर दिया गया है। जबकि मैंने लॉन्गर लेग को पहले रेसिस्टर से कनेक्ट किया है और उसके बाद उसको रेसिस्टर को पिन से कनेक्ट किया है, जैसा कि हमने पिछले दो projects में किया था। तो ये दोनों कनेक्शन सही है, आप दोनों में से कोई भी एक कनेक्शन यूज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, और आप सबसे पहले हम कोड को समझेंगे और उसके बाद कोड को अपने IDE में टाइप करेंगे और उसके बाद हम उसको अपलोड करके चेक करेंगे कि ये प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं। सबसे पहले हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया लेट डिले, जो कि 10,000 है, इसका वैल्यू है। एक्चुअली इसे हम पिछले projects में जब भी डिले यूज करते थे तो हम उसमें एक वैल्यू डालते थे 100, 150 या फिर 1000। यहाँ पे हमने एक पहले ही से वेरिएबल डिफाइन कर लिया, इससे हमें ये एडवांटेज मिलेगा कि जब भी अगर हम लेट डिले चेंज करेंगे तो हमें हर जगह जाके पर्टिकुलर वैल्यू चेंज नहीं करनी पड़ेगी, हमें सिर्फ हम यहाँ पे वेरिएबल का वैल्यू चेंज कर देंगे तो हमारा सब जगह कोड अपडेट हो जाएगा। उसके बाद रेड पिन यहाँ पे 10 है, जबकि मैंने रेड पिन नंबर 8 यूज किया है। ये जो LED है, ये LED मेरा रेड है, ये LED मेरा येलो LED है और ये ग्रीन LED है। आप सोच रहे हो कि ये मुझे कैसे पता, ये सारा वाइट दिख रहा है, तो ये मैंने पहले से चेक करके रखा है, आप भी चेक कर सकते हैं। मैंने आपको जैसे जो पहला प्रोजेक्ट बताया था जिसमें हमने एक LED को ब्लिंक किया था, उस कोड में आप डिफरेंट LEDs को रखकर चेक कर सकते हैं कि डिफरेंट LEDs का कलर क्या है। तो रेड LED को मैंने 8 नंबर पिन से कनेक्ट किया है, येलो LED को मैंने 9 नंबर पिन से कनेक्ट किया है और ग्रीन LED को मैंने 10 नंबर से कनेक्ट किया है। तो यहाँ पे जिस भी LED को आपने जिस पिन से कनेक्ट किया है उस पिन का वैल्यू आप यूज़ करें ताकि आपको आगे के कोड में वो पर्टिकुलर चेंजेस ना करने पड़े। फिर हम वाइड सेटअप में आते हैं। वाइड सेटअप में फिर से हमने built in function pin mode का यूज़ किया है। अपन उस डिजिटल पिन के मोड को इनपुट से चेंज करके आउटपुट में चेंज करने के लिए, तो हम यहाँ पे रेड पिन, येलो पिन और ग्रीन पिन तीनों पिन का मोड चेंज करके इनपुट से आउटपुट कर देते हैं। अगर आपको पिन मोड फंक्शन के बारे में जानकारी नहीं है तो इसके बारे में मैंने फर्स्ट प्रोजेक्ट में डिस्कस किया था, आप उस वीडियो को फिर से वापस से जाके देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो वाइड लूप फंक्शन में हम देख सकते हैं कि हमने पहले रेड पिन को हाई स्टेट दिया और डिले दिया, लेट डिले का। जैसा कि आप जानते हैं कि ट्रैफिक लाइट में रेड लाइट जब ऑन होता है तो उसके लिए उस टाइम येलो और ग्रीन लाइट ऑफ होता है। तो पहले तो डिजिटल लाइट का फंक्शन का यूज़ करके हमने रेड पिन को हाई स्टेट में चेंज कर दिया और उसमें उसे लेट डिले दिया, मीन्स 10 सेकेंड तक हमारा लेट डिले यहाँ पे 10,000 है, मीन्स 10,000 मिली सेकेंड, यानी कि 10 सेकेंड तक वो हाई स्टेट में रहेगा रेड पिन, मीन्स हमारा रेड LED तब तक ऑन रहेगा। उसके बाद हमने येलो पिन को हाई दिया और 2000 मिली सेकेंड का डिले दिया, येलो पिन को हाई दिया और रेड पिन को भी हमने पहले से हाई दे के रखा है। तो इस मोमेंट पे हमारा रेड और येलो दोनों पिन, दोनों LED on होगा और येलो हमारा 2 सेकंड के लिए ऑन होगा, 2000 मिली सेकेंड, यानी कि 2 सेकंड के लिए वो ऑन रहेगा। आप ट्रैफिक लाइट को विजुअलाइज कर सकते हैं, उसमें रेड के साथ येलो लाइट कुछ देर के लिए जलता है जब ट्रैफिक सिग्नल ग्रीन होने से जस्ट पहले।
उसके बाद हमने डिजिटल राइट फंक्शन का यूज करके ग्रीन पिन को यानी कि ग्रीन LED को ऑन किया, उसका स्टेट चेंज करके ग्रीन पिन के स्टेट को चेंज करके हाई स्टेट में चेंज कर दिया और साइमल्टेनियसली हमने रेड पिन को और येलो पिन को लो स्टेट में चेंज कर दिया है डिजिटल राइट फंक्शन का यूज करके। उसके बाद हमने डिले दिया, लेट डिले का। लेट डिले हमारा लास्ट स्लाइड में हमने देखा था कि लेट डिले 10,000 मिली सेकेंड का है, मीन्स 10 सेकेंड्स का है। तो 10 सेकेंड्स के लिए रेड और येलो पिन ऑफ रहेंगे और ग्रीन पिन ऑन रहेंगे, मीन्स ग्रीन LED on रहेगा। और आप इस टाइम ट्रैफिक लाइट को विजुअलाइज कर सकते हैं कि जब ग्रीन लाइट ऑन होता है तो रेड और येलो लाइट दोनों ऑफ रहते हैं और हम ट्रैफिक में मूव आगे की ओर मूव कर सकते हैं। उसके बाद हम फिर से येलो पिन को हाई करेंगे और ग्रीन पिन को लो करेंगे। येलो पिन हाई होने का मतलब होता है कि आप ये सिग्नल होता है ट्रैफिक लाइट में कि आप अब रेड सिग्नल आने वाला है, तो ग्रीन पिन को लो कर देते हैं और येलो पिन को हाई करते हैं। और उसमें भी डिले 2000 मिली सेकेंड का यानी 2 सेकेंड का रहता है। येलो लाइट हमेशा ट्रैफिक लाइट में बहुत कम देर के लिए ऑन होता है, इसलिए हम यहाँ पे 2 सेकेंड का ही डिले यूज कर रहे हैं। बाकी जगह पे हम 10,000 मिली सेकेंड यानी कि 10 सेकेंड का डिले यूज कर रहे हैं। उसके बाद हम डिजिटल राइट फंक्शन का यूज़ करके येलो पिन को वापस से लो करते हैं और हमारा लूप फिर से रिपीट होता है। तो ये था हमारा कोड। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम अपने IDE में कोड को टाइप करेंगे और फिर उसको अपलोड करके चेक करेंगे। हाँ तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमने कोड को टाइप कर लिया है। रेड LED को आप देख सकते हैं यहाँ पे कि रेड LED को मैंने पिन नंबर 8 में कनेक्ट किया था और येलो LED को मैंने पिन नंबर 9 में और ग्रीन LED को मैंने पिन नंबर 10 में कनेक्ट किया था। वैसे ही मैंने यहाँ पे रेड पिन को 8 रखा है, येलो पिन को 9 रखा है और ग्रीन पिन को 10 रखा है। उसके बाद सारा कोड एज it is हमने डिस्कस किया था, जो कि आपके INKART द्वारा दिए गए मैनुअल में भी दिया हुआ है। अब हम पहले इसे वेरीफाई करेंगे। हमारा कोड वेरीफाई हो रहा है, तो आप देख सकते हैं कि हमारा कोड कंपाइल हो चुका है, वेरीफाई हो चुका है, इसमें किसी टाइप का कोई एरर नहीं है। तो अब हम कोड को अपलोड करेंगे। कोड को अपलोड करने से पहले मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि आप टूल्स में जाके बोर्ड को और पोर्ट ज़रूर सेलेक्ट कर लें। बोर्ड हमारा Arduino Uno है जो कि पहले से सिलेक्टेड है। मेरा पोर्ट COM4 है, आप में कोई डिफरेंट पोर्ट भी हो सकता है, वो आप उसको सिलेक्ट कर लें, नहीं तो आपका कोड अपलोड नहीं होगा। अब हम कोड को अपलोड करने जा रहे हैं। हमारा कोड अपलोड हो रहा है।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि पहले रेड एलईडी, जैसा कि हमने कोड में देखा था, पहले रेड एलईडी ऑन हुआ है अब, और यहाँ 5 सेकंड का डिले है, फिर येलो एलईडी ऑन होता है 2 सेकंड के लिए और फिर ग्रीन एलईडी फिर से 10 सेकंड के लिए ऑन हो रहा है यहाँ लेट डिले टाइम के लिए। यहाँ पे भी पहले रेड एलईडी 10 सेकंड के लिए ऑन हुआ था, जैसा कि हमने कोड में डिस्कस किया था। और ये 10 सेकेंड से ऑन होने के बाद 2 सेकेंड का ये येलो एलईडी ऑन होगा और उसके बाद वापस से कोड फिर से रन होना स्टार्ट हो जाएगा ये 10 सेकेंड की एलईडी। तो ये था हमारा थर्ड Project Traffic Lights को लेके। I hope कि आपने एडवांसमेंट देखा होगा कि पहले प्रोजेक्ट में हमने एक एलईडी को जलाया, फिर उसके बाद हमने एक एलईडी को वापस से मोर्स कोड में ही उसको इनकोड करने का ट्राई किया और इस प्रोजेक्ट में हमने 3 एलईडी पे को ट्राई किया। I hope कि आप इन 3 projects के प्रोग्रेस के थ्रू आप फॉलो कर रहे होंगे और आपको ये किट और मैनुअल हेल्प कर रहा होगा। अगर आपने किट अभी तक नहीं लिया है INKART के द्वारा तो आप उसके लिंक पे जाके डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मेंशन है उस पर जाके ऑर्डर कर सकते हैं, ताकि आगे के लेसन्स में आपको और अच्छे से समझ में आए और अच्छे से आपको सारे कंपोनेंट्स अवेलेबल एक जगह पे अवेलेबल हो जाए। इससे आपको प्रोजेक्ट्स करने में बहुत आसानी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो share this among your friends and remember one thing, don't let education system limit your learnings.